आज मैं उन लोगों के बारे में वीडियो बनाना चाहता हूँ जो लोग Gulf में जाके रेस्पेक्टफुली एक long term career set करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार पॉइंट का एनालिसिस किया है जो इन पिछले दो सालों में मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। तो ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और अगर मेरे वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल में नए हैं वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल बटन को भी ऑल में सिलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आप लोगों के पास जा सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है always keep gathering knowledge and keep yourself updated. आप दिन में जितना भी बिजी हो एटलीस्ट 15 से 20 मिनट आपका ट्रेड रिलेटेड नॉलेज आपको डेली लेते रहना चाहिए, चाहे वो गूगल से हो, कोई बुक से हो, यूट्यूब से हो, कहीं से भी। स्पेशली ये लॉकडाउन के time always keep in touch with your trade. ये सिर्फ मेरा ओपिनियन नहीं है, ये जो मेरे हायर ऑफिशियल्स थे ये भी मुझे यही एडवाइस दिए थे। इससे क्या होगा, इससे काम के जगह में आपका रेस्पेक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और जो सेकंड पॉइंट है वो है always respect your co worker and your senior. ऐसा बहुत जगह में आपको मिलेगा कि आपका पास शायद डिग्री या डिप्लोमा है, मगर आपका जो को वर्कर है या तो फिर आपका जो सीनियर है उसका पास कुछ भी डिग्री या डिप्लोमा नहीं है। मगर आपको फर्स्ट में लग ही सकता है कि मैं तब इसका अंडर में क्यों काम करूं या तो फिर मैं इससे कम सैलरी में क्यों काम करूं। मगर एक बात अपने जहन में अच्छी तरह से घुसा लीजिए कि Gulf में अगर आप लोग काम करने जाते हैं तो फर्स्ट का पाँच से दस साल आपका डिग्री से ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस मैटर करता है। तो आपका को वर्कर और आपका सीनियर के पास जो एक्सपीरियंस है वो आप तीन साल का डिप्लोमा या चार साल का बीटेक में भी नहीं ले सकते। तो जो भी को वर्कर और सीनियर लोगों के साथ आप लोग काम कर रहे हैं तो ऑलवेज उन लोगों को रेस्पेक्ट कीजिए और उन लोगों के साथ रह के कुछ ना कुछ नया सीखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो नॉलेज आपको किताब से या बुक से कहीं पे भी नहीं मिलेगा। और थर्ड है वर्क पॉलिटिक्स। वर्क पॉलिटिक्स से बचिए और इसमें खुद को इंडल्ज मत कीजिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कंट्री से लोग आते हैं काम करने के लिए और सेम कंट्री से भी अगर सेम स्टेट से होते हैं तो उन लोगों में बॉन्डिंग बहुत ही अच्छे होते हैं। अगर आप उन लोगों में से नहीं है तो आपको बहुत ज़्यादा सिंसियर रहना पड़ेगा। कोई भी किसी के भी बारे में कुछ भी बता बोले, आपको किसी के भी बारे में कुछ नहीं बोलना है, कुछ नहीं सुनना है। आप यहाँ पे काम करने गए हैं, काम कीजिए, नॉलेज गैदर कीजिए, क्योंकि आपका एक बात का क्या मीनिंग निकल जाएगा और इससे क्या हो सकता है आपको पता भी नहीं है। इसे आपका जॉब में भी इफेक्ट पड़ सकता है। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपका कोवर्कर का पास नॉलेज आपसे ज़्यादा नहीं है मगर फिर भी आपका सीनियर लोग उससे आपसे ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, तो आपको किसी से उलझना नहीं है, किसी को कुछ बोलने का नहीं है, रिलेशन भी खराब करने का नहीं है। और हाँ, अपना नॉलेज हर जगह में शो भी नहीं करने का है। इससे पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव इंप्रेशन ज़्यादा पड़ता है। आप अपना काम मन लगा के करते रहिए, कुछ महीने बाद ऑटोमेटिकली आपका सीनियर लोगों को पता चल ही जाएगा कि इस बंदे में कितना कैपेबिलिटी है। Don't worry, ऊपर वाला सबका साथ है।
और जो फोर्थ पॉइंट है, always follow and obey the rule. हम लोग जो लोग इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल से बिलोंग करते हैं, यहाँ पे हम लोग का रूल तो होता है, मगर हम लोग ये रूल को सीरियसली नहीं लेते। मगर गल्फ कंट्रीज में ऐसा नहीं है। गल्फ कंट्रीज में वर्क प्लेस में हो या वर्क बाहर में हो, कहीं पे भी जो रूल है उसको बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाता है। अगर वहाँ पे कोई भी गलती हो जाता है तो वहाँ पे वार्निंग नहीं मिलता है, आइदर आपको उसके लिए फाइन भरना पड़ेगा, नहीं तो उसी दिन आपको अपना कंट्री का टिकट मिल जाएगा। तो इसीलिए be careful about this rule. तो ये चार पॉइंट को अगर आप लोग मान के चलते हैं तो रिस्पेक्टफुली लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग वहां पे सेटल हो सकते हैं। तो यही चार बातें मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चाहे कि जो लोग भी गल्फ में अभी जाना चाहते हैं वो लोग वहां पे जाके ये चार गलतियां ना करें। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिए और नए लोग ऐसे ही Qatar के बारे में इंफॉर्मेशन और Qatar का ब्लॉग पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, स्टे सेफ।